Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. और आज की वीडियो में है 40 क्वेश्चंस का टेस्ट Bihar Daroga SI PT के लिए। साथ ही 67 BPSC और CDPO वाली भी इस सेट को लगा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस को। क्वेश्चन है पहला कि भारतीय संविधान के भाग 17 में निम्नलिखित में से किसका प्रावधान है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, राजभाषा संबंधी प्रावधान भाग 17 में किया गया है। संविधान के संशोधन का प्रावधान ये भाग 20 में किया गया है। पंचायत से संबंधित प्रावधान जो है ये भाग 9 में और कुछ वर्गों से संबंधित विशेष प्रावधान जो है ये भाग 16 में किया गया है। निम्न विद्युत चुंबकीय तरंगों में से न्यूनतम लंबाई किसकी है? आंसर है ऑप्शन ए, गामा किरण की। महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण के उपरांत आयोजित विभिन्न बौद्ध संगीतियों में संकलित किए गए त्रिपिटक में विनय पिटक की रचना किसने की थी? आंसर है इसका ऑप्शन बी, उपाली ने। महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण के उपरांत आयोजित विभिन्न बौद्ध संगीतियों में जो है संकलित किए गए त्रिपिटक थे जो, और ये त्रिपिटक कौन थे? सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। तो यहाँ पूछ, पूछा गया था विनय पिटक की रचना उपाली ने, सुत्त पिटक की रचना की थी आनंद ने, और फिर एक तीसरा जो था अभिधम्म पिटक, उसकी रचना की थी मोगलीपुत्त तिस्स ने। सर्वोच्च न्यायालय के तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है जब? आंसर है इसका ऑप्शन डी, जब न्यायालय के किसी सत्र के लिए न्यायाधीशों का कोरम नहीं होता। अनुच्छेद 127 के तहत सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की गणपूर्ति न होने पर तदर्थ आधार पर न्यायाधीशों की नियुक्ति की जा सकती है। हाइड्रा में नए जीव का विकास निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया द्वारा होता है? आंसर है इसका ऑप्शन ए, मुकुलन द्वारा। कांग्रेस के किस अधिवेशन में यह प्रस्ताव पारित किया गया कि यदि भारत सरकार एक अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का गठन करे तो कांग्रेस द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटिश का समर्थन करेगी? आंसर है इसका ऑप्शन सी, रामगढ़ अधिवेशन, जो कि हुआ था 1940 में। इस प्रस्ताव के जवाब में लिनलिथगो ने 8 अगस्त 1940 को अगस्त प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जिसमें कि भारत को डोमिनियन स्टेट का दर्जा देने की बात कही गई। संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार उच्चायुक्त का कार्यालय कहाँ स्थित है? आंसर है इसका ऑप्शन ए, जेनेवा में। निम्न में से कौन सा एक मानव शरीर में मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम के लिए क्रिया का स्थान नहीं है?
आंसर है इसका ऑप्शन बी, वृक्क को। वृक्क को ये प्रभावित नहीं करती है। मलेरिया रोग ये प्लाज्मोडियम नामक प्रो, प्रोटोजोआ के कारण होता है, जिसकी वाहक मादा एनाफिलिस मच्छर होती है। ये प्रोटोजोआ मानव शरीर में लीवर तथा प्लीहा को संक्रमित कर सॉरी संक्रमित कर देते हैं और इस रोग में लाल रुधिर कोशिकाएं यानी कि आरबीसी तेजी से नष्ट होने लगती है। सेरिब्रल जो है ये आ, मलेरिया में मस्तिष्क कोशिकाएं भी प्रभावित होती है और वृक्क कोशिकाएं प्लाज्मोडियम के लिए क्रिया का स्थान नहीं होती, इसीलिए यहाँ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। भारत में यूरोपीय कंपनी का आगमन का सही क्रम क्या है? आंसर है इसका ऑप्शन बी। इस तरह के क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो इसे थोड़ा ध्यान में रखें कि पुर्तगाली सबसे पहले आए, फिर अंग्रेज, डच और फ्रांसीसी। ये है आपका ऑप्शन बेस्ड। तो सबसे पहले पुर्तगाली जो आए थे वो चौदह में, अंग्रेज आए थे 1600 में, डच जो है इनका हुआ था कंपनी का आगमन 1602 में और फ्रांसीसी का 1664 में। लोकसभा के अध्यक्ष को कैसे हटाया जाता है? आंसर है ऑप्शन बी, लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित प्रस्ताव द्वारा। और अगर आपको दिए जा रहे क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको डायरेक्ट अपने व्हाट्सएप नंबर, नंबर पे चाहिए तो आपको मात्र दो सौ पचास रुपये पे करने होंगे और उसमें आपको 36 Practice Set मिल जाएंगे, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे 100। पेमेंट का सेम प्रोसेस है, आप क्यूआर कोड से भी कर सकते हैं और बैंक अकाउंट नंबर दिया गया है यहाँ से भी कर सकते हैं और स्क्रीनशॉट उसका आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करें। हाइड्रोकार्बन पर भाप की क्रिया के द्वारा वाणिज्यिक पैमाने पर डाई हाइड्रोजन बनाई जा सकती है जब कार्बन मोनोऑक्साइड तथा H2 यानी कि हाइड्रोजन गैसों का मिश्रण निर्मित होता है, इसे क्या कहते हैं? आंसर है इसका ऑप्शन ए, भाप अंगार गैस। सूफियों के मठ क्या कहलाता था? आंसर है इसका ऑप्शन सी, खानकाह। संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की बात की थी। आंसर है ऑप्शन ए, मौलाना अबुल कलाम आजाद ने। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत को किस स्थान पर रखा गया है? आंसर है ऑप्शन बी, दसवें स्थान पर। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में कोई भी देश प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान हासिल नहीं कर सका। चौथे स्थान पर स्वीडन रहा और भारत का स्थान दसवां रहा। हिमालय की सर्वोच्च चोटियां माउंट एवरेस्ट किस पर्वत श्रेणी में पाई जाती है?
आंसर है इसका ऑप्शन बी, बृहद हिमालय या महान हिमालय में। बृहद हिमालय या महान हिमालय में इनकी जो प्रमुख चोटियां जैसे कि माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, मकालू, धौलावीरा, नंगा पर्वत, अन्नपूर्णा, ये सभी बृहद हिमालय या महान हिमालय पर्वत श्रेणी में पाई जाती है। पेलियंटोलॉजी अध्ययन है। आंसर है इसका ऑप्शन सी, जीवाश्मों का। विश्व व्यापार संगठन की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी? आंसर है इसका option C, Ngozi Okonjo Iweala. Nigeria की पूर्व वित्त मंत्री नागोजी ओंकोजो इवेला सॉरी इवेला विश्व व्यापार संगठन की नई महानिदेशक बनी है। यह 1 मार्च 2021 को अपना पदभार ग्रहण किया इन्होंने और यह 31 अगस्त 2025 तक अपने पद पर बनी रहेंगी। विडाल परीक्षण किस रोग के लिए किया जाता है? आंसर है इसका ऑप्शन डी, टाइफाइड के लिए। टाइफाइड जलजनित रोग है जो कि आंत को प्रभावित करता है। निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? आंसर है इसका ऑप्शन डी। पूछा गया था कि कौन सा मिलान गलत है, तो मेडागास्कर द्वीप जो है ये यहाँ पे दिया गया कि दक्षिण प्रशांत महासागर में स्थित है, तो गलत है क्योंकि मेडागास्कर ये हिंद महासागर में स्थित है। बाकी के ऑप्शन सही है। ग्रीनलैंड ये आर्कटिक महासागर में, न्यूगिनी प्रशांत महासागर में और जावा द्वीप हिंद महासागर में स्थित है। निम्न में से कौन सा विटामिन घाव को भरने में सहायक होता है? आंसर है इसका option C, vitamin C. Forbes की तरफ से जारी ताजा रैंकिंग के अनुसार सर्वाधिक कमाई करने वाले 100 खिलाड़ियों की सूची में एकमात्र भारतीय खिलाड़ी को शामिल किया है। आंसर है इसका ऑप्शन ए, विराट कोहली को। विद्युत उत्पादन क्षमता के मामले में भारत विश्व में कौन सा स्थान है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, तीसरा। विद्युत उत्पादन के मामले में प्रथम स्थान अमेरिका, दूसरा स्थान है चीन का और भारत का जो स्थान है वो है तीसरा। एक तरंग की तरंग दैर्ध्य निर्भर करती है। आंसर है ऑप्शन डी, बी एवं सी दोनों पर, यानी कि तरंग की आवृत्ति पर और तरंग के आयाम पर। अगर आप यूपीएससी, सीएससी और स्टेट पीसीएस एग्जाम की तैयारी ग्रेड अप के साथ करना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है आपके लिए। इस पे बहुत सारे कोर्सेज उपलब्ध हैं। इसमें आपको लाइव कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे, डेली स्टडी प्लान वगैरह मिलेगा, faculty with UPSC CSC interview experience भी मिलेंगे आपको, बेस्ट स्टडी मटेरियल प्रिपरेशन और उसमें रिवीजन भी मिलेगा। ऑनलाइन Mock Test जो है वो बहुत ही अच्छे एक्सपर्ट के द्वारा डिज़ाइन किया गया है जो कि आपको लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पर आधारित मिलेगा।
और इसके कोर्सेज भी बहुत ही सस्ते हैं। इसके कोर्सेज दिए गए हैं आपको फॉर यूपीएससी एग्जाम्स के लिए और स्टेट पीसीएस के लिए, जिसमें कि अगर आप, आपको ये महंगा लगता है तो आप हमारे कूपन कोड मॉल फिफ्टी का अगर उपयोग करते हैं तो आपको 50% का डिस्काउंट दिया जाएगा। साथ ही साथ आपको इसमें 67 BPSC के लिए भी सारे कोर्सेज अवेलेबल मिले। पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव किस कांग्रेस अधिवेशन में पारित किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। किस वायसराय के शासनकाल में 12 दिसंबर 1911 को राजधानी कलकत्ता से दिल्ली हस्तांतरित की घोषणा की गई? आंसर है ऑप्शन ए लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के शासनकाल में। एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, इसके पास न्यूनतम कितने सांसद लोकसभा में होने चाहिए? आंसर है ऑप्शन ए 55। किसी पार्टी के नेता को विपक्ष का नेता घोषित करने के लिए उसके पास सदन की न्यूनतम 10% सीटें होनी चाहिए। एक तत्व का परमाणु भार बराबर होता है। आंसर है इसका ऑप्शन सी प्रोटोनों और न्यूट्रॉनों की कुल संख्या के बराबर। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के निम्न अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? आंसर है इसका ऑप्शन ए अनुच्छेद इक्यावन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर किस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है? आंसर है इसका option A E hundred pilot project. विश्व पर्यावरण दिवस पर भारत में इथेनॉल क्षेत्र के विकास के लिए इथेनॉल उत्पादन और वितरण के लिए ई हंड्रेड पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई। काई एवं लाइकेन पाए जाते हैं। आंसर है ऑप्शन बी टुंड्रा वनस्पति में। एकांकागुआ तथा किलिमंजारो निम्न में से किस प्रकार के ज्वालामुखी के उदाहरण हैं? आंसर है ऑप्शन सी शांत ज्वालामुखी के। महासागरीय लवणता के प्रमुख घटक हैं। आंसर है ऑप्शन बी सोडियम क्लोराइड। महासागरीय जल में सर्वाधिक सोडियम क्लोराइड लगभग 77.8% होता है। मोर्मुगोवा पोर्ट आधुनिक बंदरगाह में से एक है, किस राज्य में स्थित है?
आंसर है ऑप्शन ए, गोवा में। यह गोवा के जुआरी नदी के मुहाने के दक्षिण भाग में स्थित है और जुआरी नदी गोवा राज्य में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। नीति आयोग के एसडीजी भारत सूचकांक 2020-21 में पुनः किस राज्य को शीर्ष स्थान पर रखा है? आंसर है ऑप्शन सी, केरल को। राष्ट्रीय सांख्यिकी सांख्यिकीय कार्यालय एनएसओ के आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2020-21 में भारतीय अर्थव्यवस्था में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? आंसर है ऑप्शन सी, 7.3 प्रतिशत की। दिल्ली का कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय तथा <coughs> सॉरी भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है? पुस्तक माई एक्सपेरिमेंट्स विद साइलेंस के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? आंसर है ऑप्शन डी, समीर सोनी। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन ए, 15 सितंबर को। और अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस जो 2020 में मनाया गया उसकी थीम थी Covid 19 a spotlight on democracy. Ribonucleic acid यानी कि आरएनए में निम्न में से कौन सा नाइट्रोजन युक्त क्षार उपस्थित नहीं होता है? आंसर है ऑप्शन सी, थाइमिन। हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के मध्य संघर्ष की जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? आंसर है ऑप्शन ए, ऐहोल अभिलेख से। तो ये थे 40 क्वेश्चंस के सेट। इसमें स्कोर आपने कितना किया कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।